हेलो फ्रेंड्स अगर आप भी इग्नु से स्टेडी कर रहे हैं कोई भी कोर्स कर रहे हैं तो आपको अपना एक ID कार्ड स्टार्टिंग में चाहिए होता है वो डाउनलोड करने की जबत पड़ेगी अगर आप चाहते हैं उनलाइन एक मिन्ट में इसे डाउनलोड करना तो आज की वीडियो में यही बताने वाले हैं एक को यह एप्लिकेशन आपको डाउनलोड करनी है जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं ठीक है यह मैंने डाउनलोड कर लिया ऐसे आपको करना है इसको हम ओपन करेंगे ओपन करते ही आपको कुछ डिटेल्स डालनी है जैसे इन्रॉल्मेंट नमबर आप कौन सा प्रोग्राम अपनी डाल देते हैं अब भी अपनी डेट अप बर्द डाल देंगे जो भी अपने डेटेल्स डाली होंगे रजिस्ट्रेशन के टाइम पर फिर हम सब्मिट करतेंगे सब्मिट करते ही देखिए हमारे पास यह ऐसे स्क्रीन पर सो करेगा जिसमें हमें कुछ डिटेल्स मालूम चलेंगे जैसे रजिस्ट्रेशन डिटेल्स, मेटेरियल स्टेटर्स, रिजल्ट, डाउनलोड, ओनलाइन सर्विस, आईडी कार्ड आप अब आपका डाउनलोड हो जाएगा तो आपके उसको उपन करने के लिए एंरॉल्मेंट नमबर डालना है इसका मतलब यह है थीक है तो चली हम कर देते हैं अब यह हमारा डाउनलोड होने स्टार्ट हो जाएगा यह देखिए हमारा सामने सो कर रहे है, पीदिया यह डाउनलोड हो चुका है हमारा अब हम इसे जाके could not download due to error अभी कुछ error आ रहा है basically download आपको यहीं से करना है तो हम एक बार file manager में जाके देख लेते हैं यह देखे डाउनलोड हो चुका है अब हम यहाँ पर अपना password डाल देंगे वो error सो कर रहा था बर download हो चुका है तो एक बार download में जाके आपको जरूर चक करना है क्योंकि हो सकता है कभी पहले भी download किया हो तो ऐसा लिखा आ जाता है लेकिन आप first time करेंगे तो आपको कोई problem नहीं आएगी फिर भी आपको कोई problem आती हो तो आप मुझे comment करके पूश सकते है मैंने अपना यहाँ enrollment number डाल दिया है मैं okay click करूँगी यह देखे यह मेरा इगनू का जो identity card है वो download होकर आ गया है ठीक है इस तरह से आप भी download कर सकते हैं आपको कोई problem नहीं आएगी यह वैसे देखा जाए तो एक से दो मिनिट का काम है आपके पास यह application होने जरूरी है तो आप इसे download करके easily download कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी हो तो आप इसे like कीजिए और मेरी चैनल को subscribe कर लीजिए क्योंकि ignorance related बहुत important videos में लेकर आते रहते हैं जो आपके लिए काफी helpful होने वाले है and thanks for watch this video